मुंबई आतंग की हमले में पाकिस्तान के खिलाफ कई सबूत मिले हैं लेकिन अब तक इस हमले के कुछ राज खुलना बाकी है अमेरिका में पकड़े गए डेविड हेडली और तहवर राना के भारत भेजे जाने पर बात हो रही है मुंबई में आतंगवादी हमले के डेविड हेडली के साथ साथ पाकिस्तानी मूल के कनेडाई कारोबारी तहवर राना भी शामिल था इस हमले में पाकिस्तानी आतंगवादी संगठन का नाम सामने आया है लेकिन अब तक पाकिस्तान के खिलाफ कुछ और सबूत मिलना बाकी है डेविड हिडली और तहवर राणा के प्रत्यारपन के लिए भारत सरकार ने अमेरिका से अनुरोत किया था हाला कि डेविड हिडली को भारत प्रत्यारपन नहीं किया जा सकता है लेकिन तहवर राणा को भारत को सौपे जाने की बात की जा रही है दरसल डेविड कोलमेन हिडली के बचपन के दोस्त तहवर राणा को जमानत मिल गई थी लेकिन भारत के अनुरोत पर उसे फिर से गिरफतार कर लिया गया भारत सरकार ने राणा के प्रत्यारपन की मांग की है जिसके सुनवाई अमेरिका की अदालत में की गई है लेकिन राणा के वकील ने उसके प्रत्यारपन का विरोत किया उनका कहना है कि जिस आधार पर हेडली को भारत भेजे जाने से मना कर दिया गया है उसी आधार पर राणा को भी भारत नहीं भेजा जाना चाहिए लेकिन दोनों के मामले के बीच अंतर है अमेरिकी अर्टानी ने कहा है कि हेडली ने अपना गुना तुरंट स्वीकार कर लिया था और वे सरकारी गवाब भी बन गया इसके बाद उसे 35 साल जेल की सजा दी गई लेकिन राना के साथ ऐसा नहीं है उसका मामला अलग है इसके कारण हेडली के तरज पर उसके प्रत्यरपन के ऊपर रोक नहीं लगाई जा सकती है बता दे कि साल 2008 में मुंबई में हुए आतंकी हमले में 166 लोगों की मौत हो गई थी साल 2006 से नवंबर 2018 के बीच राना ने दाउद गिलानी के नाम से पहचाने जाने वाले हेडली की मदद की थी इसी के साथ साथ उसने पाकिस्तान में कुछ अन्य के साथ मिलकर लशकर ए तयबा तथा हरकत उल जिहाद इसलामी को मुंबई में आतंकी हमलों की साज़श रचने तथा हमलों को अन्जाम देने में भी मदद की थी पाकिस्तानी अमेरिकी डेविड हेडली लशकर का आतंकी है और राणा उसका बच्पन का दोस है जिसने आतंकी हमले की साज़श रचने में उसकी और आतंकी संगठन की मदद की थी आला कि अमेरिका ने राणा के प्रत्यरपन के भारत का अनुरोद कभी दर्ज नहीं किया लेकिन जल्द ही इसे दर्ज किया जा सकता है अब राणा के भारत आने का रास्ता साफ होता दिखाई पड़ रहा है उसके भारत आने के बाद मुंबई हमले में पाकिस्तान की भूमिका के कई रास खुलने वाले है भारत सरकार ने राना के प्रत्यरपन का अनुरोद इसलिए किया है ताकि पाकिस्तान के आतंकवादियों के साथ कनेक्शन के कुछ और सबूत मिल सके राना के भारत आने के बाद कई एहम सबूत मिलेंगे जिसका इस्तिमाल पाकिस्तान के खिलाफ किया जा सकता है आतंकवादियों का पनागा बना पाकिस्तान के लिए एक और मुश्किल खड़ी हो गई है भारत इसका उप्योग पाकिस्तान के खिलाफ कड़े प्रतिबंद लगाने के लिए कर सकता है इसी तरह की खबरे में आप के लिए लाती रहूँगे तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया